prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं islamuddin khan और आप देख रहे हैं prahar times. फ्रांस के राष्ट्रपति Emmanuel Macron के इस्लामिक आतंकवाद पर बयान देना अब भारी पड़ गया है। अरब देशों सहित कई मुस्लिम देशों ने फ्रांसीसी उत्पादों का बाइकाट करना शुरू कर दिया है। यहाँ तक कि कुवैत, जॉर्डन, कतर में कई दुकानदारों ने फ्रांसीसी प्रोडक्ट दुकान से बाहर फेंक दिया है। वहीं पाकिस्तान, बांग्लादेश में भी फ्रांस के खिलाफ विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। आपको बता दें कि 16 अक्टूबर को एक टीचर ने पैगंबर मोहम्मद साहब का कार्टून दिखाया था, जिसके बाद इतिहास के इस टीचर की गला काटकर हत्या कर दी गई थी। और टीचर के पक्ष में बयान देते हुए फ्रांसीसी राष्ट्रपति Emmanuel Macron ने इसे इस्लामिक आतंकवाद करार दिया और साथ ही कहा कि इस्लाम एक ऐसा धर्म है जिससे पूरी दुनिया संकट में है। इसके बाद स्थानीय एक मस्जिद को कुछ समय के लिए बंद भी कर दिया गया और कई इस्लामिक संगठनों पर कार्रवाई भी की गई। फ्रांस के राष्ट्रपति Emmanuel Macron यहीं नहीं रुके, उन्होंने कहा कि हम कार्टून बनाना बंद नहीं करेंगे। जिसके बाद फ्रांस की एक सरकारी इमारत पर पैगंबर मोहम्मद साहब के बड़े विवादित कार्टून प्रोजेक्ट दिखाई दिए, जिसकी वजह से अरब देशों के साथ-साथ दुनिया भर के मुस्लिम देश फ्रांस के खिलाफ हैं और सोशल मीडिया में फ्रांस के उत्पादनों की लिस्ट जारी कर ट्विटर, फेसबुक, व्हाट्सएप पर बहिष्कार करने की अपील की जा रही है। कई देशों में फ्रांस के उत्पाद को दुकानों से हटा भी दिया गया है। वहीं तुर्की के राष्ट्रपति रजब तैयब एर्दोगान ने कहा है कि मैक्रोन को मानसिक इलाज की ज़रूरत है। एर्दोगान के इस बयान पर भड़के फ्रांस ने अपने राजदूत को तुर्की से वापस बुला लिया है। वहीं पाकिस्तान के पीएम इमरान खान ने भी मैक्रोन पर अपनी भड़ास ट्वीट करके निकाली है। कहीं ना कहीं फ्रांस के राष्ट्रपति मैनुअल मैक्रोन के खिलाफ सोशल मीडिया से लेकर मुस्लिम देशों में गुस्सा देखने को मिल रहा है। आपको बता दें कि इस्लाम धर्म में पैगंबर मोहम्मद साहब का कार्टून बनाना एक बड़ा अपराध माना जाता है। और पेरिस में चार्ली एब्डो ने पैगंबर मोहम्मद साहब का कार्टून बनाया था, जिसके बाद चार्ली हेब्डो पर 2015 में आतंकी हमला हुआ था, जिसमें 12 लोगों की मौत हो गई थी और 11 लोग घायल हुए थे। वहीं इस साल जब चार्ली हेब्डो के आतंकी हमले की सुनवाई होने के बाद दोबारा पैगंबर मोहम्मद साहब के कार्टून छापे गए थे, जिस पर मैनुअल मैक्रोन की तरफ से बयान दिया गया था कि वो इन कार्टूनों की निंदा नहीं करेंगे। मगर अब मैनुअल मैक्रोन के ख़िलाफ़ कहीं ना कहीं इस्लामिक देशों में भारी गुस्सा देखने को मिल रहा है। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.